कोरोना महामारी ने आम जनता को सरकार ही नहीं, सरकारी और निजी सेक्टर की सुविधाओं की सही सूरत दिखा दी है। बात अगर अस्पतालों की करें तो कोविड काल में निजी अस्पतालों ने लोगों की मजबूरी का जिस तरह फायदा उठाया और आपदा को अवसर में बनाकर अपनी तिजोरियां भरी, इसने सिर्फ मेडिकल क्षेत्र, डॉक्टरी पेशे को भी शर्मसार किया। वहीं कोरोना काल में मरीजों से मनमाने रेट वसूलने और दूसरी गड़बड़ियां करने वाले अस्पतालों पर गाज गिरनी शुरू हो गई है। ऐसे दस अस्पतालों का लाइसेंस सस्पेंड कर दिया गया है और नौ के खिलाफ एफ I R दर्ज करा दी गई है और इन मामलों में संबंधित जिलों के डी एम और सी एम ओ से जवाब तलब किया गया है। साथ ही दोषी पाए गए अस्पताल के मालिकों से वसूली भी होगी। कोरोना महामारी में निजी अस्पतालों पर मनमाने रेट मरीजों से वसूलने, इलाज में लापरवाही बरतने, बदतमीजी करने, ऑक्सीजन की फर्जी कमी बताने और अन्य कई आरोप लगे हैं। अब तक तैंतीस जिलों से इस तरह की एक सौ चौरासी शिकायतें आई है। इनकी जांच में अड़सठ शिकायतें सही पाई गई। इस आधार पर एक सौ सत्रह मामलों में नोटिस दिया गया है। जांच के बाद कार्रवाई शुरू हो गई है। कई मामलों में मरीजों से वसूल किया गया ज्यादा पैसा वापस कराया गया तो कई जगह लाइसेंस सस्पेंड किया गया है।